आज हम chisel 3d brush देखने वाले हैं। लास्ट सेशन में, लास्ट क्लास में हमने Chisel Brush देखा था और उससे हम आ, किस तरह से क्लॉथ के बीड्स या लेदर वगैरह के ऊपर जो बीड्स वगैरह बनते हैं, जो डिज़ाइन बनते हैं, वो आसानी से कैसे बना सकते हैं वो हमने देखा था। तो Chisel Brush को एक स्टेप और आगे लेके जाते हैं। आज हम chisel 3d brush देखने वाले हैं। इसका कैसे यूज़ करेंगे और यूज़ करके हम क्या बना सकते हैं वो देखना है। तो सबसे पहले हमने क्या किया, एक मॉडल लिया है, सिंपल मॉडल है। हमने लाइट बॉक्स के अंदर से ये मॉडल लिया है। आप लाइट बॉक्स से क्लिक करेंगे और यहाँ से ये स्फीयर है, आप इसको डबल क्लिक करके सीन पे ऐड कर लेंगे। तो अगर आप स्कल्पटिंग करना चाहते हो और अभी आप नए हो तो आप बेफिक्र होके करो, आसानी से इस ब्रश के थ्रू आप कर सकते हो। तो सबसे पहले ब्रश को लोड करना पड़ेगा, उसके लिए हमें कीबोर्ड से बी प्रेस करना है और सी प्रेस करना है। तो यहाँ पर देखिए आप इसका कोड है, आ, ये कोड है थ्री, इसको अगर आप प्रेस कर दोगे तो chisel 3D, ये देखिए chisel 3D का ब्रश है, ये लोड हो जाएगा। हम इस पर माउस से भी क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखिएगा अभी ये अपलोड हो गया है। तो ये इस तरह से कुछ बन के आ रहा है। अब देखिए इसके साथ में इतने सारे स्ट्रोक हैं, ये देखिए बहुत सारे स्ट्रोक हैं, आप यहाँ पर क्लिक करके स्लाइड कर सकते हैं। तो देखिए स्ट्रोक क्या है, इसमें बॉडी पार्ट के स्ट्रोक हैं, राइट। इससे पहले आपने एक imm brush देखा था जिसमें imm body part थे। तो वो imm brush जो थे उसमें बॉडी के जो पार्ट थे वो यही थे, नोज़, आई, ईयर वगैरह, है ना। पर वो और ये दोनों डिफरेंस हैं, बॉडी पार्ट ही हैं, पर ये Chisel Brush क्या करेगा, ये हमारे ओरिजिनल ऑब्जेक्ट से जोड़ देगा, ज्वाइन कर देगा। imm brush जो थे वो बना तो बनाते तो थे लेकिन वो ज्वाइन नहीं करते थे, राइट। तो अब हम देखेंगे, पहले हम चाहते हैं कि इस इसके ऊपर एक नोज़ बन जाए या लिप्स बन जाए। तो आपको ये देखिए बॉडी पार्ट्स में आपको सर्च करना है, हमें लिप्स चाहिए सबसे पहले। तो I think देखिए ये लिप्स है, हम इस लिप का यूज़ कर सकते हैं। हम इसको क्लिक करते हैं, जैसे हम क्लिक करेंगे वो यहाँ पर देखिए उसके अल्फ़ा में ऐड हो गया है। अब हम इसमें बना सकते हैं, ड्रॉ कर सकते हैं, राइट। तो ये देखिए ये आपका सिमेट्री ऑन है, तो दोनों तरफ बनेगा। अगर अभी आप बनाओगे कुछ भी तो हम इसको एक्स प्रेस करके ऑफ कर देते हैं। अभी हमें बनाना है तो ये देखिए हमारे पास में क्या बन रहा है, लिप्स। लेकिन ये लिप्स उल्टा अपोजिट बन रहा है, तो आप तब तक इसको क्लिक को छोड़ेंगे नहीं जब तक आपका वो बॉडी पार्ट सही ना बन जाए। तो ये देखिए साइज़ थोड़ा सा छोटा बड़ा, हम यहाँ से साइज़ भी छोटा बड़ा कर सकते हैं और रोटेट भी कर सकते हैं एनी टाइम किसी भी एंगल पे। तो अगर हमें इतना बड़ा लिप चाहिए होगा तो हम यहाँ पर छोड़ देंगे। देखिए थोड़ा सा रफ आया है लिप, राइट। तो हम क्या करेंगे, इस पर कंट्रोल डी और डी ऐसे दो बार या तीन बार प्रेस कर देंगे, जिससे इसकी डिवीज़न बढ़ जाएगा, ये थोड़ा सा हाई पॉली हो जाएगा। हम दोबारा से फिर से बनाते हैं तो लिप्स हमारे यहाँ नीचे होने चाहिए। देखिए अब पहले से बहुत क्लियर आ रहा है क्योंकि हमने क्या किया है, ये अपोजिट है, ये सीधा है। तो हम यहाँ से लिप को ऐसा बना सकते हैं। देखिए ये लिप बन गया, राइट। अब हम चाहते हैं इसकी नोज़ भी होनी चाहिए, तो ऊपर नोज़ के कुछ ऑप्शन आ रहे हैं, उनको आपको सिलेक्ट करना है। ये देखिए सारे नोज़ ही हैं। यहाँ पर देखिए एनिमल के कुछ नोज़ हैं, है ना, डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टर्स के, और ये ह्यूमन कैरेक्टर के कुछ नोज़ दिखाई दे रहे हैं, कार्टूनी कैरेक्टर के भी नोज़ हैं। इसमें आप बारी बारी से चेक कर लेना। तो इसमें हम चाहते हैं कि ये वाली नोज़ ऐड करना चाहते हैं, तो नोज़ इसके ऊपर ही ऐड होगी। हमने क्लिक किया और ये देखिए अपोजिट बन के आ रही है नोज़, तो हमें ड्रैग करके इसको छोटा बड़ा उसी साइज़ में सेट करना है, इस साइड में हमें चाहिए होगा। लेट्स के हम आ, थोड़ी सी और छोटी इतनी बड़ी नोज़ चाहते हैं, तो देखिए हमारी नोज़ भी बन गई। और सबसे अच्छी बात है नोज़ जब बनी है तो ओरिजिनल ऑब्जेक्ट के साथ में हमें अलग से जोड़ना नहीं पड़ा है, ये जुड़ा हुआ है। देखिए लिप्स भी जुड़े हुए आए हैं। तो आप जल्दी से इसके इस पे बॉडी पार्ट अरेंज करके एक फेस या कुछ बना सकते हैं कार्टूनी कैरेक्टर टाइप का, अगर आपको जल्दी है तो। तो यहाँ पर अब हमारी नोज़ भी आ गई, आई भी होनी चाहिए। तो देखिए आई के लिए हम स्ट्रोक ढूंढते हैं, ये आई है, ये यहाँ पर आई है, ये है, ये है। तो जो भी आई आपको बेस्ट लगे, आई थिंक कि ये हमें लगाना है, आपको जो भी अच्छा लगे। लेकिन ध्यान ये रखना है आपको कि जो आई है वो दोनों साइड में होती है, तो आपको एक्स बटन प्रेस करके सिमेट्री ऑन कर देनी है ताकि दोनों साइड आपका ब्रश ऑन हो जाए। और आपको आई बनाने के लिए क्लिक करना है। देखिए ये ख़तरनाक वाली आई है, आ, इसको ड्रैग करना है और कैसे रखना है वो भी आप देख सकते हैं। आई थिंक कि आ, ये ठीक रहेगा। यहाँ पर थोड़ा सा थोड़ा सा हम इधर क्लिक करते हैं, यहाँ पर इस जगह ये छोटे छोटे आई बन गए। हमें थोड़ा सा दूर आना पड़ेगा, तो आपको ये एक बार थोड़ा सा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। देखिए हमारे आई भी बन गए और सब जुड़े हुए आ रहे हैं, ओरिजिनल ऑब्जेक्ट से हमारे सब जुड़ के आ रहे हैं। तो ये देखिए एक फेस बनने लगा है। अब हमें क्या चाहिए, इसके ईयर भी चाहिए होंगे, तो साइड में हमें ईयर बनाने हैं, तो हम इसको साइड में रखते हैं। पहले ईयर हम थोड़े से इसके बड़े चाहते हैं, लेट्स की ये सारे ईयर हैं। ये वाला ईयर देखिए एक लग रहा है, पर ये वाला ईयर एक ये भी अच्छा लग रहा है। तो हम जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे देखिए ईयर भी बन रहा है। ये देखिए ईयर बन गया, दोनों साइड में बना होगा क्योंकि सिमेट्री ऑन थी ये। तो एक कैरेक्टर हमारा रेडी हो चुका है, यहाँ पर देख सकते हैं आप। और ये देखिए, हाँ इसके बाल थोड़े से देखने हैं, बाल बनाने हैं, तो देखो ये कुछ शेप है, पता नहीं क्या शेप है, पर इसको हम यूज़ कर सकते हैं इसके बाल बनाने के लिए। तो हम तो टॉप पर चलेंगे या फिर फ्रंट से देख सकते हैं, सेंटर से, और इसको क्लिक करेंगे तो ये इसके बाल बन गए।
ये देखिए, ये एक बढ़िया सा कैरेक्टर आपने बना दिया है आ, बहुत ही कम समय में। और ये ऐसा इसलिए हो पाया है क्योंकि यहाँ पर हमने chisel 3d brush का यूज़ किया है। Chisel 3d brush में ये ब्रश में ये बने बनाए कुछ स्ट्रोक पड़े हैं बॉडी पार्ट के। और सबसे अच्छी चीज़ ये है, इनको आपको जोड़ना नहीं पड़ता है, टेंशन नहीं है, ये जुड़े हुए आते हैं। जैसे आप इनके ऊपर ड्रॉ करते हो ये जुड़े हुए आते हैं। आपको थोड़ा सा ये थोड़ा सा रफ सरफेस आ रही है तो आप शिफ्ट बटन प्रेस करके एनी टाइम इनको स्मूथ कर सकते हैं। ये देखिए, ये शिफ्ट बटन प्रेस करिए और स्मूथ कर रहे हैं, ये थोड़ा सा एडजस्टमेंट कर रहे हैं ये। तो नाक देखिए पहले से अच्छी हो गई। यहाँ पर इसको शिफ्ट बटन प्रेस करके, शिफ्ट से क्या होता है, जैसे आप शिफ्ट प्रेस करते हो यहाँ ब्रश आपका स्मूथ ब्रश में कन्वर्ट हो जाता है। तो किसी भी ब्रश को आप कभी भी थ्री डी शिफ्ट सॉरी कभी भी आप शिफ्ट बटन प्रेस करेंगे तो वो ब्रश आपका स्मूथ ब्रश में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पर आपको मर्ज करना है, आप शिफ्ट प्रेस करिए, ये किनारे मर्ज कर दीजिए इस टाइप से। तो आपकी आँख तो बन ही गई है, साथ में वो मर्ज भी हो रही है अच्छे से। ऊपर करना आप ऊपर कर सकते हो मर्ज। यहाँ पर एक चीज़ बताना आपको भूल गए, अगर आप ऑल्ट बटन प्रेस करते हो, इसके पीछे साइड में दिखाते हैं आपको, अगर आप ऑल्ट बटन प्रेस करके इन्हीं में से किसी ब्रश का यूज़ करते हो, जैसे ये हमारा जो शेप है ऑल्ट बटन प्रेस कर रहे हैं, तो वो अपोजिट काम करेगा, रिवर्स हो जाएगा। पिछली वीडियोज़ में ऑल्ट बटन आपने जहाँ पर भी यूज़ किया है ब्रश के साथ में, तो वो सरफेस को पुश कर देगा, नीचे की तरफ दबा देगा। अगर आप ऑल्ट ब्रश पीछे प्रेस नहीं कर रहे हो तो वो ऊपर की तरफ सरफेस को पुल कर रहा है। तो आपको बस ये ध्यान रखना है जब भी इनका यूज़ करेंगे कि ऑल्ट बटन प्रेस करना है या नहीं करना है, साथ में सिमेट्री ऑन करना है या नहीं करना है। एक्स बटन प्रेस करके जैसे आई बनाया है तो सिमेट्री ऑन किया था, नोज़ में सिमेट्री ऑफ रखना है, लिप्स में ऑफ रखना है, क्योंकि ये एक एक पार्ट है। सिमेट्री में ईयर और आई रहेगा। तो आपने chisel 3d brush का यूज़ किया है और इसके साथ में आपने एक फेस डिज़ाइन कर लिया है। आप अपना फेस डिज़ाइन करिए, जो भी यहाँ से बॉडी पार्ट को यूज़ करना है, ठीक है, और जो भी ईयर लिप्स वगैरह यूज़ करने हैं आप यहाँ से कर सकते हो। तो देखिए chisel 3d brush के थ्रू आप जल्दी से एक मॉडल स्कल्प्ट कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, कमेंट करना आपको किस टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए। Thank you.